Hello students, welcome to the lecture series of environmental studies. आज हम अपना लेक्चर नंबर 28 स्टार्ट करेंगे और आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो होगा acid rain. तो चलिए सबसे पहले समझ लेते हैं acid rain क्या होता है। तो acid rain refers to the rainfall और any other form of precipitation that has acidic components such as sulphurous acid, sulphuric acid and nitric acid. देखिए acid rain क्या होता है, रेनफॉल हो गया या किसी भी तरह का प्रेसिपिटेशन हो गया। देखिए बारिश हो रही है या फिर स्नोफॉल हो रहा है, है ना, और बारिश या स्नोफॉल या जो हम प्रेसिपिटेशन बोल रहे हैं उसके साथ अगर एसिडिक कंपोनेंट्स अर्थ के ऊपर आ रहे हैं, जमीन के ऊपर आ रहे हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, acid rain. अब ये जो एसिड कंपोनेंट्स होते हैं ये तीन तरह के एसिड होते हैं, सल्फ्यूरस एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड। तो ये तीनों एसिड जो हैं जब रेन वाटर के साथ मिक्स होके जमीन के ऊपर आएंगे, अर्थ के ऊपर आएंगे, तो ऐसे रेन को क्या बोलेंगे, acid rain. ठीक है, अब ये जो तीनों एसिड्स हैं, सल्फ्यूरस एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड या नाइट्रिक एसिड, ये तीनों एसिड्स जो हैं वो एटमॉस्फेयर में फॉर्म होते हैं। कैसे फॉर्म होंगे? These acids are formed when pollutant like sulfur dioxide and nitrogen oxides are released into the atmosphere and react with water. देखिए अर्थ के ऊपर हम लोग क्या कर रहे हैं, कई तरह की ह्यूमन एक्टिविटीज कर रहे हैं, चाहे वो इंडस्ट्रीज हैं, है ना, या हम व्हीकल्स चला रहे हैं। तो जैसे एयर के अंदर पॉल्यूशन इंक्रीज होता है तो कुछ पॉल्यूटेंट हैं, दो तरह की हमारे पास गैसेज हैं acid rain के लिए जो रिस्पॉन्सिबल हैं, वो है sulphur dioxide and nitrogen oxide. तो जब ये सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड एटमॉस्फेयर में पहुंचती हैं, वहां पर ये एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट जो वाटर वेपर्स हैं उनके साथ रिएक्शन करती हैं। इनमें आपस में कई तरह की केमिकल रिएक्शंस होते हैं। उसके बाद हमारे तीन एसिड बनते हैं, सल्फ्यूरस एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड। अब ये तीनों एसिड जब रेन वाटर के अंदर मिक्स हो जाएंगे और जब ये अर्थ के ऊपर इस तरह की बारिश होगी, जमीन के ऊपर इस तरह का पानी आएगा ऊपर से बारिश के फॉर्म में या अदर प्रेसिपिटेशन की फॉर्म में, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, acid rain बोलते हैं, अम्लीय वर्षा इसी को बोलते हैं। ठीक है, these pollutants can be release. अच्छा, ये जो पॉल्यूटेंट्स हैं SO2 और NOx या नाइट्रोजन ऑक्साइड, ये कहां से आएंगे? These pollutants can be released into the air through natural processes और ह्यूमन एक्टिविटीज।
तो ये नेचुरल प्रोसेसेस के थ्रू, है ना, कोई भी नेचर के अंदर जो प्रोसेस हो रहा है, जैसे वॉल्केनोज के अंदर इरप्शन हो रहा है, है ना, तो वॉल्केनोज में से हार्मफुल गैसेस निकलती हैं, उसमें हमारा सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड्स निकलते हैं, वो एटमॉस्फेयर के अंदर आ रहे हैं। दूसरा ह्यूमन एक्टिविटीज, डिफरेंट तरह की ह्यूमन एक्टिविटीज हो रही हैं, जैसे हम लोग फॉसिल फ्यूल्स को बर्न कर रहे हैं, कई तरह की इंडस्ट्रीज हैं, इंडस्ट्रीज में से धुआँ निकल रहा है, उनके थ्रू SO2, NOx जो है एटमॉस्फेयर में आ रहे हैं। ठीक है, तो आपको यहाँ पे दो गैसेस के नाम लिखने हैं जो acid rain के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, याद रखने हैं। कौन कौन से? SO2, sulphur dioxide and nitrogen oxide. और तीन एसिड बनते हैं, सल्फ्यूरस एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रोजन। ठीक है, अब ये जो सल्फर डाइऑक्साइड है और नाइट्रोजन ऑक्साइड है, जब एटमॉस्फेयर में आएंगे तो किस तरह की रिएक्शंस होंगी उनको एक बार देख लेते हैं कि कौन-कौन सी रिएक्शंस जो होती हैं वो acid rain में इन्वॉल्व होती हैं और उनसे ये तीन तरह के हार्मफुल एसिड बनते हैं। तो पहला रिएक्शन है इसमें SO2 plus H2O gives H2SO3 sulphurous acid. जब सल्फर डाइऑक्साइड वाटर के साथ, वाटर वेपर के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनाता है? सल्फ्यूरस एसिड बनाता है। ऐसे ही सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन और वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो सल्फ्यूरिक एसिड बनाता है। उसके बाद डिफरेंट तरह के नाइट्रोजन ऑक्साइड NOx जब एटमॉस्फेयर में आते हैं तो उनमें आपस में रिएक्शन होती है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये रिएक्शंस दिए हैं, NO plus O three ozone के साथ रिएक्ट कर रहे हैं तो NO2 plus O2 बना दिया। उसके बाद ये जो NO2 है, है ना, दोबारा से ओजोन के साथ रिएक्ट करता है तो NO3 बन जाता है। फिर ये NO2 जो बना एटमॉस्फेयर में, ये NO3 बना, जब ये रिएक्ट करते हैं तो N2O5 बन जाता है। और ये N2O5 जब वाटर वेपर के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या बन जाएगा? नाइट्रिक एसिड बन जाएगा। ठीक, अब ये जो तीनों एसिड हैं, यही तीनों एसिड जो हैं रेन वाटर के साथ नीचे आएंगे, इसी को हम क्या बोल देते हैं? Acid rain. ठीक है, नाउ acid rain को मेजर कैसे करते हैं तो ये आप सबको पता ही है। हमारे पास pH स्केल है, है ना। pH स्केल में जो वैल्यूज होती हैं वो जीरो से लेके फोर्टीन तक होती हैं, उसमें सेवन जो होता है वो न्यूट्रल होता है। जीरो से लेके सिक्स पॉइंट नाइन तक अगर वैल्यू आ रही है किसी भी चीज की तो वो एसिडिक इन नेचर होगा, और सेवन पॉइंट वन से लेके अगर फोर्टीन तक वैल्यू जा रही है तो वो एल्कलाइन नेचर का होगा। जैसे यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए हैं, जो हमारी बैटरी होती है, बैटरी के अंदर जो एसिड है, है ना, उसका pH जो होता है वो जीरो होता है, मतलब हाईली हाईली एसिड।
लेमन जूस है उसका pH टू होता है, है ना। सोडा जो होता है उसका pH टू पॉइंट फाइव होता है। ऐसे ही जो क्लीन रेन है, है ना, उसका फाइव पॉइंट सिक्स होता है। जो नॉर्मल वर्षा होती है वो क्लीन रेन जिसको हम कह रहे हैं फाइव पॉइंट सिक्स pH है। लेकिन जो acid rain है जिसकी हम अभी बात कर रहे हैं, इसका pH फोर पॉइंट थ्री, टू पॉइंट फाइव से लेके लगभग फोर पॉइंट थ्री की रेंज में इसका pH होता है। फिर अल्कलाइन की तरफ अगर हम जा रहे हैं तो ब्लड जो हमारा होता है उसका pH सेवन पॉइंट फोर है, तो ये बेस हो गया, अल्कलाइन हो गया। ऐसे ही अमोनिया जो होता है उसका pH इलेवन होता है, है ना। तो इस स्केल के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, आ, किसी भी चीज का एसिडिक नेचर है या बेसिक नेचर है उसको पता कर सकते हैं। Now causes of acid rain. Acid rain के क्या-क्या कारण होते हैं, किन की वजह से acid rain जनरली होता है। तो पहला है इसमें कंबशन ऑफ फॉसिल फ्यूल्स। देखिए जब भी हम फॉसिल फ्यूल बर्न करते हैं तो उसमें क्या होता है, उसमें सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड निकलते हैं। और मैंने आपको ये स्टार्टिंग में ही बता दिया, जिस भी जब भी सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड एटमॉस्फेयर में आएंगे तो चांसेस बन जाएंगे acid rain होने के। ठीक है, तो फॉसिल फ्यूल को बर्न किया, फॉसिल फ्यूल को बर्न बर्न करने से, फॉसिल फ्यूल को जलाने से सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड जो है एटमॉस्फेयर में आएंगे, वहां पे रिएक्शंस होंगी और वो क्या करेंगे, acid rain फॉर्म करेंगे। ऐसे ही व्हीकल एमिशंस, जो हम व्हीकल चलाते हैं, ट्रांसपोर्टेशन के जितने भी सिस्टम है जिसमें फ्यूल की बर्निंग होती है, वहां पे भी नाइट्रोजन ऑक्साइड निकलती है। नाइट्रोजन ऑक्साइड जितनी ज्यादा एटमॉस्फेयर में आएगी तो वो आगे चल के क्या करेगी, acid rain का फॉर्मेशन करेगी। उसके बाद इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज हैं, है ना। Certain industrial processes such as metal smelting and chemical manufacturing release pollutants that can lead to acid rain. Metal की स्मेल्टिंग हो रही है या फिर उसके बाद जो है आ, कई तरह के केमिकल की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है इंडस्ट्रीज के अंदर, वहां पे भी सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड निकलते हैं। नेचुरल सोर्सेज की बात करिए, मैंने आपको बता दिया, वॉल्केनिक इरप्शंस हैं, है ना, ज्वालामुखी कहीं पे निकल रहा है, है ना, तो उसमें हार्मफुल गैसेस निकलती हैं, या फॉरेस्ट फायर हो रहे हैं, ठीक है, जंगल में आग लग गई तो वहां पे भी सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड निकलेंगे और उससे acid rain का फॉर्मेशन होगा। नाउ acid rain के Effects क्या होते हैं, तो acid rain के Effects जो होते हैं सॉइल के ऊपर, वाटर के ऊपर, वेजिटेशन के ऊपर, वाइल्ड लाइफ के ऊपर, है ना, सबके ऊपर हार्मफुल इफेक्ट पड़ते हैं। तो पहले हम बात कर लेते हैं सॉइल के ऊपर क्या इफेक्ट होगा। Acid rain can lower the pH of soil making it more acidic.
अब acid rain जो है सॉइल के pH को कम कर देगी, सॉइल जो है कैसी हो जाएगी, एसिडिक हो जाएगी, और एसिडिक सॉइल में प्लांट की ग्रोथ नहीं होगी। ठीक है, this can affect the availability of essential nutrients for plants, this can affect the availability of essential nutrients for plants and micro organism. अब ज्यादा एसिड होंगे सॉइल के अंदर तो जैसे मैंने बताया उस सॉइल की फर्टिलिटी कम हो जाती है, क्योंकि प्लांट के अंदर जो असेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं वो प्लांट्स को नहीं मिल पाते। अच्छा, सॉइल के अंदर क्या होगा, इंपॉर्टेंट कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, तो उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है एसिडिक नेचर के कारण, तो उससे भी सॉइल की फर्टिलिटी कम होती है। जैसे for example aluminium released from soils under acidic conditions can become more soluble and potentially toxic to aquatic life. अगर acid rain हो रहा है किसी सॉइल के ऊपर तो उसमें एक एग्जांपल के थ्रू बताया है कि सॉइल के अंदर जो एल्यूमिनियम होता है वो निकल जाता है और वो, अ, रेन वाटर के साथ बह के नियर बाय लेक या वाटर बॉडी में चला जाता है, तो वहाँ पे वो एक्वेटिक लाइफ को प्रॉब्लम क्रिएट करता है। ठीक है, सेकंड है water bodies. Acid rain can acidify lakes, river and streams, posing a threat to aquatic ecosystem. जब acid rain जो है किसी भी वाटर बॉडी के ऊपर होगी तो उसके पानी को क्या कर देगी, एसिडिक कर देगी। लेक का, पॉन्ड का जो, अ, pH है वो क्या हो जाएगा, वो कम हो जाएगा, तो उसमें रहने वाली जो एक्वेटिक लाइफ है उसके ऊपर इफेक्ट पड़ेंगे। ठीक है, क्योंकि ज्यादा एसिडिक नेचर में, ज्यादा एसिडिक पानी में एक्वेटिक लाइफ जीवित नहीं रहती है। Fish and other aquatic organism may be adversely affected by changes in water pH and the release of toxic metals. उसके बाद वेजिटेशन के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा, या जो हम, अ, फसलें उगाते हैं उनके ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा। Acid rain can damage the leaves, needles and bark of trees and plants. अगर acid rain जो है किसी पेड़ के ऊपर गिर रही है, है ना, कि हमारी फसलों के ऊपर गिर रही है, तो उसकी जो पत्तियाँ हैं या प्लांट की पत्तियों की निडल्स हैं, प्लांट की जो छाल है, बार्क है, है ना, उसको ये खराब कर देती हैं। प्लांट का अपना जो एक इम्यूनिटी सिस्टम होता है उसको ये वीक कर देती हैं, तो प्लांट को आगे चल के ज्यादा डिजीज, उसके अंदर ज्यादा पेस्ट जो है वो लग सकते हैं। और प्लांट जो है हार्श वेदर कंडीशंस होंगी तो उसमें भी फिर क्या होगा, जिंदा नहीं रहता है। ह्यूमन हेल्थ की अगर हम बात करें, while the direct health effect of acid rain on humans are less pronounced than its impact on the environment, the pollutant that cause acid rain can contribute to respiratory problems and other health issues.
देखिए acid rain वैसे अगर उसके हार्मफुल इफेक्ट देखे जाएँ ह्यूमन हेल्थ के ऊपर या हमारे ऊपर क्या पड़ते हैं, तो वो अभी उसके ऊपर स्टडी चल रही है, है ना, इतने ज्यादा हमें इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। लेकिन फिर भी अगर एसिडिक वाटर है मान लीजिए किसी की बॉडी के ऊपर पड़ेगा तो बॉडी को डैमेज पहुंचाएगा। लेकिन acid rain के लिए जो रिस्पॉन्सिबल सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड्स हैं वो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को खराब करती हैं और हमें कई तरह की रेस्पिरेशन से रिलेटेड डिजीज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। फिर acid rain जो होती है वो बिल्डिंग्स और मॉन्यूमेंट, जो हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स है, जो पुरानी हमारी इमारतें बनी हुई हैं, उनको नुकसान पहुंचाती है। Acid rain causes extensive damage to buildings, statues and monuments made of limestone, marble और स्लेट। तो जो पुराने किले हैं, पुरानी बिल्ड-, बिल्डिंग्स हैं, इमारतें हैं, स्टैचूज हैं, जो लाइमस्टोन, मार्बल या स्लेट के बने हुए हैं, उनको बहुत ज्यादा नुकसान जो है ये acid rain पहुंचाती है। जैसे एग्जांपल दिया है, कोई बिल्डिंग या कोई चीज मान लीजिए लाइमस्टोन की बनी हुई है, तो लाइमस्टोन क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट होता है। उसके ऊपर अगर ये S two S O four का, अ, इम्पैक्ट पड़ेगा तो ये कैल्शियम सल्फेट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर जो acid rain होती है वो हमारे कुछ मेटल्स होते हैं जैसे जिंक हो गया या अलॉय हो गया, स्टील हो गया या आयरन हो गया, इनमें जो कोरोजन का प्रोसेस है उसको क्या कर देते हैं, फास्ट कर देते हैं, ठीक है। Corrosive damage to steel, zinc etcetera. Now control of acid rain, control देख लेते हैं कि acid rain को कैसे कंट्रोल किया जाए। तो देखिए एक लाइन में अगर मैं बताऊं तो acid rain को कंट्रोल हम कैसे कर सकते हैं, हम SO2 और NO2, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड की जो कंसंट्रेशन है उसको एटमॉस्फेयर में आने से रोक लें, है ना। तो उसके लिए हमें कुछ उपाय करने पड़ेंगे। क्या उपाय करने पड़ेंगे? पहला है इसमें regulatory measures, implementing and enforcing regulation to limit emissions of sulfur dioxide and nitrogen oxide from industrial facilities and power plants. तो इंडस्ट्रीज से, पावर प्लांट से जो सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड निकल रहे हैं उनको इमिशन को लिमिटेशन में लाना होगा। तो उसके लिए हमारी गवर्नमेंट ने कई तरह के कानून बनाए हैं, उनको स्ट्रिक्ट इंप्लीमेंट करना होगा, ठीक है। सेकंड है हमारा ऑल्टरनेटिव एनर्जी सोर्सेज। हम ऐसे एनर्जी सोर्सेज का इस्तेमाल करें जो क्लीन हो, है ना, जिनके इस्तेमाल से इस तरह की गैसेस ना निकले। तो ज्यादा से ज्यादा हम क्लीनर और रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज जैसे wind, solar, hydro electric power का इस्तेमाल करें।
तीसरा है कैटालिटिक कन्वर्टर। कैटालिटिक कन्वर्टर क्या होते हैं? एक इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो जनरली जो हमारे व्हीकल में फिट किए जाते हैं। और ये कैटालिटिक कन्वर्टर क्या होते हैं, जो व्हीकल से जो धुआँ निकलता है वो इन कैटालिटिक कन्वर्टर में से पास होता है, और ये कैटालिटिक कन्वर्टर क्या करते हैं, नाइट्रोजन ऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, एटमॉस्फेयर में नहीं आने देते। उसके बाद scrubbers, using scrubbers in industrial smoke stacks to remove sulphur dioxide from emissions before they are release into the atmosphere. Smoke stacks क्या होते हैं, चिमनी होती है, तो चिमनी से धुआँ आ रहा है इंडस्ट्रीज का, है ना, तो वहाँ पे स्क्रबर का अगर ये भी इंस्ट्रूमेंट होते हैं, वहाँ पे अगर हम स्क्रबर्स का इस्तेमाल करें तो ये स्क्रबर्स सल्फर डाइऑक्साइड को एटमॉस्फेयर में आने से रोकते हैं। उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, प्लांटेशन कर सकते हैं, या तो एफॉरेस्टेशन करें या रिफॉरेस्टेशन करें। और ज्यादा से ज्यादा पेड़ अगर हम लगाएँगे तो वो कहीं ना कहीं एनवायरनमेंट के अंदर एयर पॉल्यूशन को कम करने का काम करेंगे, और एयर पॉल्यूशन कम होगा मतलब nitrogen oxide, sulphur dioxide gases भी कम होंगी, तो acid rain होने के चांसेस जो हैं वो क्या होते चले जाएँगे, कम होते चले जाएँगे, acid rain को हम कंट्रोल कर पाएँगे। ठीक है, तो ये आज का हमारा टॉपिक था, छोटा सा acid rain. होप आप सभी को वीडियो लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं, तो आप जो है इनसे अपने नोट्स बनाइए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग। तो आज के लेक्चर में इतना ही। Thank you.